वेल्गम पैक टो माई चैनल मैं हूँ आपकी वर्षा फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमर्स के बहुत इंपोर्टेंट कोशन्स की आज की कॉशन्स थोड़े अंडरस्टेंडिंग लेवल के यानि की आज का कॉशन्स कुछ इस तरह खें जिसमें आपक और बैल आइकन पे क्लिक भी जरूर केज़ेगा जैसे की फ्यूचर का नोटिफिकेशन आपको मेल जाए तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसमें की एक कंज्यूमर है जिसका 89 रूपीज का एक कंपेंसेशन है जिसको उसे एक केस की रूप में फाइल करना है तो फो फो फोरुम सेट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिट्रेसल को मिशन थर्ड है नेशनल इस्प्यूटरेशल को मिशन या फिर सुप्रेम कोट अगर हम अभी अपने अमेंड्मेंड कंज्यूमर पोटेक्शन एक 2017 की बात करें तो उसकी अकॉर्डिंग यां बताय रुपीस गिविन है तो डिस्टिक की बात करें तो डिस्टिक लेवल पर जो अमॉंट फिक्स किया गया है वो है वन करूर तो इट मीज यहां पर 89 लाइक का जो भी केस है वो डिस्टिक कोट में जाएगा तो यहां पर ऑप्शन वन हमारा करेक्ट है नेक्स्ट है विच आप दी फॉलाइंग डाज नॉट फॉल विदिन जुरुडिकेशन ओफ एमार टीप एक्ट यानि की फ्रेंड्स एमार टीपी कमीशन की जुरुडिकेशन के अक्वाडिंग यहां पर कौन सी चीज है जो फॉल नहीं करती है लाई नहीं करती है औप्चन है हमारे prevention of monopенных trade practices, second है prevention of restrictive date practices, third है provision of unfair trade practices, फर्थ है हमारी regulation of combinations तो फ्रेंड्स माटीपी की फॉल फिर्म सी अगर हमें पताओ तो उससे हम यह options अपने easily opt कर सकते हैं माटीपी की फॉल फिर्म है monop númer 이걸ς जूली तिक वाथ की गई है तो हमारा option जो है यह नहीं आएगा अगर हम यहां पर restricted ट्रेट प्राक्टिस की बात करें तो हमारा option second भी नहीं आएगा और यहां पर अगर unfair trade practices की बात करें तो यह भी हम यहां पर नहीं आएगा क्योंकि यह तीनों चीजें तो इसके अंदर apply की गई हैं यहां पर यह पूछाए कि कौन सी यहां पर लाइन नहीं होगी तो यहां पर option 4 जो हमारा regulation of combinations वह हमारा यहां पर सही होगा क्योंकि regulation of combination के ऊपर यहां पर MRTP Commission के अंदर कुछ भी चीज़ नहीं बताए गई है नेक्स्ट है which of the following is not a part of the economic environment of a business यानि कि जो economic environment है किसी भी business का उसमें से यहां पर कौन सी चीज़े जो इसका part नहीं है फर्स्ट है competitive environment second economic system third changes in patent laws and fourth and none of the above तो friends अगर हम किसी भी business की economic environment की बात करें तो आपर competitive environment की बात की जाती है तो यह option हो जाता है और अगर हम economic system की बात करें तो economic environment की अगर हम बात करें तो यह भी हमारा गलत हो जाता है और अगर हम business की बात कर रहे है तो patent laws में जो भी changes आ रहे हैं वो भी इसके अंदर आएंगे तो यह option भी गलत है तो इसका जो correct option की बात करें तो यहां पर fourth option जो होगा वह हमारा correct answer होगा next question पर आते हैं less is fair policy is adopted in यानि कि less is fair policy जो है वो कौन adopt करता है friends इससे पहले हम जान लेते हैं less is fair policy क्या होती है friend less is fair policy वो policy होती है जिसके अंदर जो private companies होते हैं या private sector होते हैं वो free होते हैं उनके उपर किसी तरह का इंटरवेंशन नहीं होता किसी भी तरह की कस्टम डूटी को लेके रूल्स और आगलेशन को एक लेके तो यहां पर वो free होते हैं options की बात करते हैं socialist economic system capitalist economic system mixed economic system या communist economic system तो friends अगर हम socialist की बात करें तो यहां पर government की बात की जा रहे है तो यह option गलत है मिक्ण्ट की बात करें तो भी government यह भी गलत है, और communist की बात करें तो यहां पर government के rules चलते हैं तो यह भी option गलत हो जाते हैं तो हमारा जो right answer होगा वह होगा capitalist economy इसकी अंदर private sector की बात की जाते हैं यहां पर government intervention नहीं होता है next है relaxing the restrictions and controls imposed on business and industry means यानि कि किसी भी business and industry पे अगर किसी भी तरह के restrictions या controls imposed किये गए है और उसको relax किया गया यानि कि उनको हटाये गया है तो वो क्या है इसका मतलब liberalization से मतलब है और privatization से मतलब है globalization से मतलब है या none of these से मतलब है तो friends अगर किसी भी company या फिर किसी भी business या इंज़स्टी के ऊपर किसी भी तरह के restrictions हो इसको relax किया जाता है यानि कि control तो है लेकिन इतना control नहीं है कि वो अपनी किसी भी तरह की dealing ना कर पाएं किसी भी तरह के transactions ना कर पाएं तो वो हमारी कहलाते है liberalization liberalization के अंदर बहुत सारे restrictions और जो भी duties होते हैं उनको कम कर दिया चाता है और जो भी documentation होते हैं उनको भी कम कर दिया गया है जिससे कि अगर कोई person किसी other country के साथ dealing करना चाहे तो deal कर पाएं तो इसका हमारा option 1 जो हो correct है next question है a variable such as activity that causes cost over a given time is यानि कि कोई ऐसा variable जैसे कि कोई activity जो कि किसी cost उसकी जो cost आ रही है given time के उपर उसका कारण है तो वो क्या है cost driver, cost behavior, cost center या none of the other तो friends यह होता है cost driver के कारण जिसको हम cost driver बोलते है next है the concept of budget that requires all levels to work from scratch is यानि कि friends budget का वो concept जिसके अंदर scratch से शुरू किया जाता है सारा काम यानि कि अगर कोई भी budget prepare करना है किसी भी level पर तो वहाँ पर scratch यानि कि starting से किया जाता है तो वो budget कौन सा budget होता है flexible budget, total budget, master budget या zero based budget friends flexible budget की बात करें तो यहां पर budget की बात की जा रहे है कि कोई भी budget है जिसको आप कोई भी situation आने पर change करो तो यहां पर अगर हम scratch से लें तो यहां पर कोई इसका meaning नहीं निकल रहा तो यह option गलत हो गया total budget की बात करें तो total budget यहां पर हम बनाएंगे किसी और budget की helps यानि की हमारे पास different department की budget है उन सब की help से हमने एक total budget बना लिया तो यह option भी हमारा गलत है master budget बजट अगेन हमारा बात की जाती है different budgets को analyze करने के बात जो budget बनाया जा रहा हो master budget है तो यह भी गलत हो जाता है अगर हम scratch की बात करें तो होता है zero based budget नाम से ही बता चल रहा है जो zero से start होता है यानि की scratch से इसके लिए कोई भी base नहीं लिया जाता है यह starting से प्रपेर किया जाता है इसलिए इसका option for correct है next है accounting standard on the effect of changes in foreign exchange rate is यानि की friends वो accounting standard जिसके अंदर the effect of changes in foreign exchange rate आता है वो कौन सा accounting standard है तो friends वो accounting standard है हमारा 11 friends अगर आप अपने m.com entrance exam के त्यारी कर रहे हैं तो वहाँ पर अपने यह जो counting standard है इनको भी आप अच्छे से revision कर लेजे क्योंकि यह भी important होते हैं exam के point of view से next है land is not depreciable asset because यानि की friends land depreciable asset नहीं है क्योंकि its value always increases इसकी value always increase होती रहती है there is no maintenance required इसके लिए किसी भी तरह की maintenance की जुरूत नहीं है life of land is unlimited जो land की life है वो unlimited है या फिर none of the above यानि की कोई नहीं तो friends अगर हम land की depreciable ना होने का कारण जाने तो इसमें बोला गया है फस्ट option की its value increase होती रहती है ऐसा तो बिल्कुल नहीं है जो कि हमने अपने घर में भी सुना होगा कि उस building के या उस land के प्राइस डाउन हो गया है वहां की लैंड जो है अब उनके रेट जो है वो कम हो गया तो ऐसा नहीं है कि always increase होती है तो options हमारा गलत हो गया next there is no maintenance required यह भी जरूरी नहीं है कि किसी भी लैंड में किसी तरह की maintenance की जरूरत ना हो तो यह options भी गलत है हमेशा हमेरे लिए maintenance की जरूरत होती है हम उस पर कुछ ना कुछ infrastructure डवलब करेंगे कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे जिससे कि हमारा वहां पर as a repair या फिर as a expense कुछ कुछ होगा options third है हमारा life of land is unlimited friends life of land is unlimited यह बिल्कुल correct है तो options अपना third सही बता सकते हैं कि हमारा option third सही है क्योंकि कोई भी land कभी भी खतम नहीं होते ऐसा नहीं है कि उस land की जो life है वो खतम हो गया हमेशा वो चलती रहती है चाहें कितने ही generations निकल जाएं लेकिन वो land वहां की वहीं ही रहेगी तो unlimited life होती है इसलिए यहां पर हम यह बोलेंगे कि land की जो depreciable assets है वो कभी नहीं calculate की जाते या फिर land की depreciation कभी calculate नहीं की जाते हैं नेक्स्ट है the elasticity of demand for luxury goods यानि की जो luxury goods की जो demand है वो किस तरह की होती है infinite more than one less than one या फिर equal to one तो friends अगर हम luxury goods की बात करें तो उसकी value होती है infinite विलकुल नहीं होगी क्योंकि कोई भी ऐसा person नहीं है कि price increase हो रहे है उसके फिर भी उसको हम purchase करते चले जाएं less than one वी नहीं होगी equal to one वी नहीं होगी तो यहां पर होती है more than one नेक्स्ट है profits are maximized at a point where यानि की ऐसे कौन सा point situation है जहांबर हमारा profit maximize होता है जहां हमारे MR equal to MC होगी यानि की marginal revenue equal to marginal cost या फिर marginal revenue less than marginal cost marginal revenue greater than marginal cost या फिर यह यहां पर average cost greater than marginal cost तो friends अगर हम profit maximize की बात करते हैं तो यह तब ही होगा जह हमारी marginal cost और marginal revenue दोनों equal होगी तो यहां पर option one हमारा right answer है हमेशा यह याद रखना कि marginal revenue और marginal cost अगर equal हैं तो वहां वह point हमारा सबसे ज़्यादा profit का होगा वहां पर हमारा profit maximize होगा तो यह situation हमेशा हमारी profit को maximize करती है next है the concept of consumer surplus was introduced and developed वाएं यानि कि कोई भी consumer surplus का concept है वो किसने introduced किया था या develop किया था E.A.G. Robinson है, J.M. Keynes ने, L. Robinson ने या फिर Alfred Marshall ने तो friends consumer surplus का concept था वो दिया था Alfred Marshall ने next question है in law of variable proportional initially when MP rises यानि की MP का मतला होता है यहाँ पर marginal product यानि की marginal productivity तो friends अगर हम law of variable proportion की बात करें तो अगर हमारा marginal productivity rise होती है तो यहाँ पर हमारी TP की situation क्या होगा TP rises at a decreasing rate, TP rises at a increasing rate, TP rises less than proportionately या फिर AP rises more than proportionately तो friends अगर हम अपने MP की बात करते हैं कि marginal productivity हमारी भढ़ रहे है तो इसका मतलब है कि हमारी total productivity भी increase होगी तो हमारा जो option 2 है वो हमारा correct transfer है next है which of the following statement is correct यानि कि monopolistic charges maximum possible price यानि कि इसमें से हमें बताना कि कौन से statement correct है तो monopolistic charge करती है maximum possible price को या फिर monopolistic always make profit ही हमेशा profit बनाती है या फिर monopolistic operates on an elastic demand curve यानि कि monopolistic operate करती है in elastic demand curve या फिर none of the above तो friends अगर हम यहां पर correct statement की बात करें तो यहां पर option 4 हमेशा जो prices होते हैं वो maximize होते हैं यहां पर क्योंकि जो company होती है वो monopoly अपनी create करती है तो product के price क्या करते है maximize कर देती है तो यहां पर हमेशा उसके price जो है maximize रहते हैं नेक्स्ट है the central processing unit of a computer consist of यानि कि जो central processing unit है किसी computer के उसके अंदर क्या-क्या consist है यानि क्या-क्या होता है input, output and processing second है control unit primary storage and secondary storage third है control unit, mathematical logic unit and primary storage और फिर फिर नेक्स्ट option है हमारा central processing unit के अगर हम बात करते हैं तो इसका जो right answer होगा हमारा third जो कि very common है यहां पर हम बात करें CPU की तो CPU के अंदर हमारा सी यू होता है जिसको control unit बोलते हैं, ALU होता है जिसको mathematical logical unit बोलते हैं और PS होता है primary storage next question पर आते हैं जो कि हमारा आज की वीडियो का last question है if the sample size increases the sampling error यानि कि अगर हमारा sample size increase होता है तो हमारा sampling error किस तरह का होगा decrease होगा, increase होगा, remains constant रहेगा या फिर none of the above रहेगा तो friends यहां पर अगर हम बात करें sample size increase होने की तो हमारा sampling error है अगर हम sample size increase करके चलने तरह sampling error increase होने के chances ही नहीं होते क्योंकि यहां पर हमारे पास enough हमारे पास variables हैं हमारे research करने के लिए रिमेंस constant भी हमारा option गलत है और ननौकदी गलत है तो हमारा option one to quote the statement marketing is a human activity directed at satisfying needs and wants through exchange process ते किसने quote किया था इसका right answer है A. Flipkartler यह Flipkartler ने कहा था कि marketing जो है वह a human activity है जो की satisfy करती है लोगों की needs को उनकी wants को exchange process के थूँ तो यह as it is है इसमें कुछ समझाने वाली चीज नहीं है तो friends आप इसको याद कर लीजी क्योंकि इस तरह की quotation quotes जो होती हो बहुत पूछी जाती है online transactions are especially important dash for commerce अब online marketing किसके लिए important होता है C to C यानि customer to customer customer to business business to business या all of the above तो इसका यहां पर right answer है option number यहां पर C business to business option C next है electronic commerce क्या है तो यहां पर अगर हम बात करें electronic commerce की तो आप जानते हैं इसके अंदर commercial services को internet पर advertise किया जाता है option one correct है includes electronic trading of goods and services second भी हमारा correct है includes electronic funds transfer and data exchange यह भी हमारा correct है इसलिए यहां पर option D हमारा right answer हो जाएगा next है which of the following is false salesmanship is a part of personal selling तो यहां पर हम बात करें तो यह भी हमारा correct है personal selling is a part of promotional mix यह भी correct है promotional mix is a part of marketing mix यह भी हमारा correct है और यहां पर false पूछा गया है तो none of the above इसमें right answer D होगा next question पर आते हैं marketing philosophy can be best explained as जो marketing philosophy है वो explain की जाते है किसके दोरह creating the market and selling products facilitating satisfying exchange relationship with customer यानि की जो customer की जो customer का जो एक्सचेंज रिलिशन्शिप उसको satisfy करने के लिए distribution करने के लिए product को right place पर market में या फिर demand को create करने के लिए profit maximization के लिए तो यहां पर marketing philosophy की बात की जा रही है तो देखें यहां पर market philosophy का मतला होता है जो भी customer है उनके साथ उनको satisfy करना उनको satisfy करना किसके साथ में exchange करके product को तो option यहां पर भी right answer हो जाएगा next question है all of the following are marketing management task except अब जो इन मैंसे कौन-कौन से marketing के टास्क है marketing planning, project development and analysis, coordinating promotion mix, pricing the product तो marketing management की यहां पर बात की जा रही है तो marketing management के अंदर देखें, marketing planning की जाती है promotion mix के बारे में बात की जाती है, pricing the product की बात की बात की जबकि project development and analysis इसका पार्ट नहीं होता है इसलिए यहां पर option B right answer हो जाएगा next is which is the task of advertising advertising का कौन सा पार्ट है providing information about the product image building, behavior reinforcement, या फिर all of the above तो देखें, यहां पर जो advertising का task है वो product की information provide करना होता है एक जो product होता है, उसकी image build करना होता है company की image build करना होता है और behavior enforcement का काम होता है इसलिए यहां पर option D right answer हो जाएगा next है change in the minimum drinking age in the UK presents a change in which of the following for kingfisher beverages अब इसमें minimum change किया गया है तो यहां पर यहां पर प्रोड़क्ट स्ट्राटजी तो यहां पर इसका जो राइट आंसर है वो है यहां पर marketing environment marketing environment के according उसमें थोड़े से चेंज किये गए किंग फिशर की विवरेज में next है the 5th P of marketing has its clueness अब 5th P जो है वो क्या है आपको पता है जो हमारे 5 P's है वो कौन-कौन है product, price, place, promotion यह है 4 P's तो यहां पर देखी product price, price place, product of place product of promotion है तो यहां पर इसका राइट आंसर है option number D जो की है product and promotion next question है AMA stands for AMA का हमें full form बताना है तो इसका full form है American Marketing Association option यहां पर हमारा भी right answer है next है which concept of marketing is a product oriented product oriented marketing की यहां पर अगर हम बात करें तो यह product oriented marketing हमारा यह old concept of marketing है तो options ही यहां पर हमारा right answer है next question है USP अब USP की full form क्या होती है तो USP की full form की बात करें तो यहां पर इसका right answer है option number B जो की हमारा unique selling proposition option B right है next है of the following media which one is used least frequently by business to business marketing marketers अब यहां पर media की बात की जाए तो यहां पर business to business की बात की जा रही है इसको आप याद रखना तो टेलीरिजन business to business के लिए least frequently used है तो यहां पर option B right answer हो जाएगा next question है which of the following factors are used to understand consumer behavior अब इसमें से कौन सा है factor जो की consumer behavior को use किया जाता है consumer behavior के अंदर उनको understand करने के लिए motivation, attitude and beliefs, learning या all of the above तो यहां पर देखिए हमें जो examples दे रखे हैं उसमें इस सारी ही चीज़ें हमारे use की जाते हैं किसी भी consumer को उसके behavior understand करने में इसलिए option D यहां पर right answer हो जाएगा next question है a paid form of non-personal communication about a product that is transmitted to a target audience through a mass medium is अब एक paid promotion किया जा रहा है non-personal communication के अंदर product को लेकर जिसमें एक target audience है जिसमें mass medium हम वहां पर use कर रहे है तो वह कौन सी चीज़ कहलाती है publicity, sales promotion, advertising या पर personal selling तो यहां पर देखिए इसका जो right answer होगा वहां पर option C क्योंकि देखिए friends, advertising जब की जाती है तो mass medium है यह बहुत सारे जो customers है हमारे उनको यह target करेगा जाहे हम वह तीवी के थुरू ले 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 जाहे हम कोई भी medium follow कर ले ले अगर हम एटवडाइजिंग किसी product की करा रहे है तो वहां पर जो mass audience है उसको cover करेगा और यह पेटफॉर्म होता, non-personal होता है ठीक है इसमें कोई personal connection नहीं होता है customer के साथ non-personal communication है इसलिए हम पर option C right answer है next question है which of the following facts is or are true business to business B to C है business to consumer B to G है business to government C to C है consumer to consumer या फिर all of the above तो यहां पर इसका right answer हो जाहेगा D all of the above यह सारे ही correct है next है marketing maivya जो concept है वो किसने दियाता है Flip Cutler, Henley Ford, Theodore Leavitt या फिर none of these तो यहां पर इसका right answer है option C Theodore Leavitt इन्होंने marketing maivya concept यह बहुत important question है friends, यह question बहुत पूछा जाता है exam में next question है FAQs stands for FAQs जो होता है इसकी full form बताने है आपको इसकी full form है frequently asked questions option A right है next है techniques of sales promotion अब sales promotion की कौन कौन सी technique है free samples and free offers merchandising trade credits or all of the above तो यहां पर देखें option की according अगर हम देखें तो यह सारी ही चीज़े sales promotion में यूज होते हैं free sample की बात कर लें merchandising कर लें या फिर trade credits follow कर रहें इन सारी चीज़ों में हमारे product जो है वो promotion हो रहा है option C right answer है और यह help भी करते हैं हमारे sales को promote करने में next question है prices are kept very high in which pricing policy अब किस pricing policy में हमारे जो prices वो high रखे जाते हैं तो देखें यहां पर इसका right answer होगा option A skimming pricing policy में इसके अंदर जो prices होते हैं वो बहुत ही high रखे जाते हैं next है product includes एक product में क्या क्या include होता है idea, service, place और all of these तो देखें यहां पर product की बात करें तो यहां पर option D right answer होगा एक product में idea भी हो सकता है अगर कोई अपना idea दूसरे को sell out करता है तो वो भी देखें product है अगर कोई service दे रहा है जैसे कि doctor हो गया, lawyer हो गया यह आपको service दे रहे है product है place किसी ने आपको कोई place प्रोवाइड कराया उसके वहाफ पर उसने rent लिया आपसे यह product है होगा next question है the schedule and sequence for visiting the outlets in any market is known as dash plan अब कोई भी ऐसा sequence है जिसके तुरू आप विजिट कर रहे है outlet को किसी market में जाकर वो हमारा क्या कहलाता है तो यहाँ पे इसका right answer होगा option number C next है the ultimate level of segmentation leads to the ultimate label of segmentation वो क्या leads करता है niche marketing, individual marketing, local marketing या फिर none of these तो यहाँ पे option B जो है वो right answer है उसको कहते है हम individual marketing next है which one is not the element of marketing mix packaging, price, distribution, quality तो देखें यहाँ पर अगर हम marketing mix की बात करते हैं तो यहाँ पे option हम देखें तो देखें यहाँ पे D जो है वो right answer होगा quality की बात इसके अंदर नहीं की जाते हैं packaging की, price, distribution की बात हम करते हैं next question है which one is not the phase of new product development अब इसमें से कौन सा फेज नहीं है idea screening, concept development, concept testing, quality control तो इसका right answer option D quality control new phase नहीं है क्योंकि new phase में quality control की बात करते हैं screening की बात करते हैं development की बात करते हैं product के और testing की बात करते हैं कितना चलेगा next है price of a shoe is 299 this is an example of what pricing penetration, psychological, concept or skipping तो यह option B यहां पर राइट है यह psychological based होते हैं क्योंकि देखे friends, वह यह psychology पर based होते हैं यहां पर अगर इस product का 300 price होता तो यह लगता हमें बहुत costly है लेकिन वही 299 रग दिया लेकिन यह हमारी psychology based होता है यहां पर customer को लगेगा सस्ता है और यहां लगेगा इसको मेहंगा है तो इसलिए इसलिए आपने रिखा होगा malls में कोई product होता है तो 49 rupees रग देते हैं 99 उसका price रग देते हैं 129 159 169 इस तरह से price रग देते हैं इसलिए क्या होता है customer को लगता है कि बहुत सही है यह product क्योंकि cheap है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है difference सिर्फ एक का है लेकिन यह हमारी psychology based होती है इसलिए इसको psychological pricing कहा जाता है next question है marketing of anti-sensors drugs is the example of dash marketing तो इसका right answer है option A इसको बोलते है next question है the product is a bundle of dash that is consumer buys अब जो product है वो किसका bundle होता है? consumer buys के according features, satisfactions, preferences convenience तो देखें यहां पे इसका right answer है B Satisfaction जब कस्टूमर को satisfaction मिलता है bundle of satisfaction की बात होती है वहां customer उस product को buy करने की सोचता है option B right है which of the following is not the element of promotion mix तो आपको पता है promotion mix हम किस-किस के थुरू करते है advertising, personal selling, publicity यह सारी हमारी क्या है promotional mix के अंदर आते है जबकि इसमें जो place है वो नहीं आता तो यहां पे जो right answer है option B placed next which of the following is the correct order तो आपने पढ़ा होगा correct order क्या होता है product, price, promotion and place यह इसका correct order है ticket option देखें यहां पर right answer हो जाएगा next question पर आते है which of the following which of the demographic variables is not used by marketers for demographic segmentation अब demographic segmentation के अंदर कौन से demographic variables है जो कि marketers के द्वारा use नहीं किया जाता है तो देखी friends यहां पर दे रखा है gender, age, occupation और poverty तो poverty एक ऐसा यहां पर demographic variable है जो कि demographic segment के अंदर use नहीं किया जाता है तो यहां पर option D हो जाएगा जबकि अगर हम demographic segmentation की बात करें तो हम यह देखते हैं कि हम जाओं भी अपना product को sell out कर रहे हैं वहां का gender हम देखेंगे कि वहां पर जो purchase करने वाले public है वो किस तरह की है उनकी age क्या है हमने किस जो product हम introduce करें market में वो किस age group के लोगों के लिए है वहां का occupation क्या है क्योंकि इन सक चीजों पर हमारे depend करता है product क्योंकि product भी इसी चीज के according होना चाहिए तो poverty वहां पर कोई एक कोई variable नहीं होता जबकि other variables check कि जाते हैं next आते हैं I hope यह question आपको clear हुआ होगा at which stage of the new product development the launching of new product will take place अब ऐसी new product की कौन सी stage है जिसके अंदर new product को launch किया जाता है business analysis test marketing commercialization या फे marketing strategy development तो यहां पर इसका right answer है friends option number यहां पर C commercialization यहां पर हम new product को launch करते हैं market में अपनी product को sell करने के लिए तो option C यहां पर हमारा right answer है next question है in a company uses its company name for its entire range of product offered then it is called अगर कोई company अपना company का name यूज कर रहे है product को offer करने के लिए product की range है उसको offer करने के लिए तो उसको क्या बोलते है private branding corporate branding product life branding या फिर specific product branding तो उसको बोलते है corporate branding क्योंकि आप इससे समझ सकते हैं आप कंपनी का नाम यूज कर रहे है इसलिए corporate आगया वहाँ पर corporate branding के नाम से वह अपने product को introduce करेगी next question पर आते है one level channel of distribution अब आपने पढ़े होंगे one level, second level, three level तो उसमें one level distribution channel वह होता है जिसमें सिर्फ बात की जाती है producer से consumer की तो option A right है और producer, dealer, consumer हमारा second level होता है फिर हम पात करें third level होता है और यह होता है हमारा multi क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग आ जाते हैं इसमें agent भी हम introduce कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर option A जो है वह हमारा right answer होगा next question पर आते हैं the primary role of a production manager is अब production manager का primary role production target and delivery schedule to produce good services of right quality to produce good services by right quantity at the predetermined time or all of the above तो इसमें अगर production manager की बात करें तो यह सारे ही बात यहां पर उसकी रोल में फिट बैटती है क्योंकि यह सारे ही काम एक production manager के होते हैं इसलिए option D यहां पर हमारा right answer हो जाएगा next question पर आते हैं fixed position layout is used when अब जो fixed position layout जो है वो कहां यूज की जाती है the production the operation requires heavy tools and equipments या फिर the operation requires only hand tools and simple equipments या फिर third the continuity of production process is to be maintained तो देखें यहां पर fixed position layout है वो हम use करते हैं जब हमारा operation को heavy tools and equipments की जड़त होती है इसलिए यहां पर option A वो हमारा right answer हो जाएगा next आते है which is the element of modern marketing modern marketing का कौन सा element emphasize mutually benefits customer oriented operational या फिर all of the above तो यहां पर option all of the above right answer हो क्योंकि यह modern marketing के element में consider किया जाते है next question आते है online marketing includes online marketing में क्या के चीज़ों को include किया जाता है तो देखिए इसके अंदर include किया जाता है specialty on online marketing non-instrumsive of online marketing soft selling all of the above तो यह सारी ही चीज़ों online marketing के अंदर include की जाते हैं इसलिए option D यहां पर हमारा right answer हो जाएगा next आते हैं the marketing concept involves marketing concept के अंदर क्या के चीज़ों को involve किया जाता है friends organization integration देखते हैं competition orientation देखते हैं customer orientation तो इस सारी ही चीज़ों को online marketing के अंदर देखा जाता है इसलिए option D again right answer next है brand can be a brand क्या हो सकता है product mix product feature product name या product utility तो friends product mix के नाम से कोई brand नहीं होता नहीं उसके features के according कोई brand होता है brand होता है नाम से logo से ठीक है तो इसलिए पर option C right answer हो जाएगा उसकी utility से भी कोई brand consider नहीं किया जाता next आते हैं product line covers product line के अंदर क्या क्या cover किया जाता है departmental store one price retailer general retailer या फिर all of the above तो इसका right answer product line के अंदर हम इन सारी चीजों को include करते हैं option D हमारा right answer next है brand includes brand में क्या के चीज़े include कि अब यहां पर आपने उपर पड़ा था मैंने आपको बताया भी था logo इंक्लूड किया जाता है तो अब यहां पर यह कॉशन on creel हो जाएगा brand के अंदर combination of name and symbol yes हो सकता है design logo and mark all of the above brand के अंदर इसलिए यहां पर option D right answer होगा एक brand नाम और symbol दोनों को मिला के combination से हो सकता है design से हो सकता है logo से हो सकता है जैसे कि आपने पता है SBI का अलग logo है SBI bank का आपको पता है apple phone का अलग logo है इसलिए उसको बुला जाता है brand उसका आपने देखा होगा मतलब हर प्रोडक्ट का एक अपना logo होता है कुछ features नहीं हम यह बोल सकते हैं उनका कुछ नाम होता है जैसे की Pantene नाम है Pantene Shampoo तो इस तरह से कुछ प्रोड़क्ट के नाम होते हैं कुछ logo होते हैं next question है what is the advantage of marketing information system अब marketing information system के advantage होते हैं तो देखिए data warehousing, marketing intelligence, data mining all of the above सारे ही marketing information के part है इसलिए यहां पर option D हमारा right answer हो जाएगा next question है dash is a new way of performing the task of marketing made feasible by the event of advent of new technology namely the internet अब यहां पर बोला जा रहा है कि इसा कौन सा रास्ता है नया तरीका है marketing को perform करने का feasible मतला feasible हो और वहां पर हम new technology है उसके नाम से internet जो भी है उसको हम advertise कर पाए rural marketing online marketing green marketing या फिर e-marketing तो देखिए एक नया जिसमें हम internet जिसको हम internet की through feasible कर सकें अपनी सारी चीजों को advertise कर सकें marketing की तो एक नया तरीकी की बात करें तो वह है online marketing जो कि बहुती सही है यहां पर हम मास लोगों को कवर कर सकते हैं अपने product को दूर तक दूर तक हम बता सकते हैं product के बारे में तो यह सबसे अच्छा वे है इसलिए option भी यहां पर right answer हो जाएगा next question पर आते है है supply chain management include होता है इसलिए यहां पर option D right answer हो जाएगा क्योंकि marketing के अंदर हम research marketing CRM जिसको बोलते हैं customer relationship management इसकी बात करते हैं supply chain की बात करते हैं सारी चीजों को इसमें include के जाता है इसलिए यहां पर option D right answer है next question पर आते हैं marketing potential अब marketing potential क्या होता है sales potential industrial potential इसलिए यहां पर marketing potential के अंदर यहां पर industry potential से होता है इसलिए यहां पर option D right answer हो जाएगा next question है next question है which is our element of promotion mix promotion mix का इसमें से कौन-कौन element है public relations exhibitions and trade fairs personal selling या फिर all of the above तो देखिए इसके अंदर all of the above include होगा क्योंकि देखिए personal promotion में हम public relations की बात करते है exhibition trade fair भी हमारे promotion का पार्ट है और personal selling में हमारे promotion का पार्ट है अब एक factual question है जो कि exit है हम इसमें कुछ changes नहीं कर सकते कुछ logic नहीं लगा सकते ठीक है who among the following has been given two basic qualities of good salesman अब कौन सा person है जिसने दो qualities बताई लेविट, फिलिप कॉटलर, कंडिफ और गोवनी तो यहां पे इसका right answer है option number B वो थे फिलिप कॉटलर जिन्होंने बताया था इसके qualities होनी चाहिए एक empathy दूसरा persuasion तो option B यहां पे हमारा right answer है तो आज की वीडियो यहीं finished करते है I hope आपको आज की questions पसंद आए होंगे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक किचे आपने friends के शेर किचे किसी भी तरह की कोई भी query हो तो जरूर बताएगा तो friends आज के लिए इतना ही next video में फिर मिलते हैं आपसे और विच्छी वीडियो के साथ तक तक लिए take care friends Bye bye